भारत दुनिया से पीछे क्यों रह गया जिस देश के साथ विश्व गुरू जैसा नाम जुडा हो उसे आज विख्सित राश्ट्र बनने की कोशिश करते देख ऐसा लगता है कि क्या सचमुच भारत कभी विश्व गुरू था और यदि था तो कैसा था कब था और फिर ऐसा क क्या हुआ कि भारत आज इस इस्तिती में पहुँच गया और इसके लिए हमें आज से 5000 वर्ष पहले जाना होगा जब विश्व में मुख्य रूप से चार सब्वेताओं का उदय हो रहा था और उसमें से एक थी भारत की सिंधु घांटी सब्वेता हाला कि सिंधु घांटी सब्वेता एक नगरी सब्वेता थी परन्तु उस समय ऐसे कोई साहित्तिक प्रमान नहीं मिलते जिसके आधार पर यह कहा जा सके कि सिंधु घांटी सब्वेता में कोई बैचारी क्रांती हुई थी सिंदू घांटी सब्विता अन सब्विताओं की तरह ही एक नगरी सब्विता थी और जीवन यापन करने के अच्छे ढंग ढून रही थी फिर आज से लगबक 3500 साल पहले भारत में वो हुआ जो दुनिया में कहीं नहीं हुआ भारत में वैरिक काल की शुरुवात होती है और रिगवेद का संकलन प्रारम हो जाता है अगले 500 सालों तक रिगवेद की रचना हुई और उसके बाद अगले 400 सालों तक बाकी 3 वेदों की रचना हुई इस प्रकार अब से लगबग 30,000 वर्ष पहले ही चारों वेदों की रचना हो चुकी थी और ये ग्रंथ दुनिया के सबसे पहले ग्रंथ माने जाते हैं जब दुनिया की अन्य सब्विताएं किसी तरह लिखना सीख रही थी तब भारत में चारों वेद लिखे जा चुके थे पुराणों की रचना हो रही थी उपनिशद लिखे जा रहे थे और ये सब आज से धाई हजार वर्ष पूरु की बात है जब विश्व की प्राचींतम सब्विताओं ने ज्ञान की खोच प्रारम की तो उन्हें भारत में ही आसरा मिला ऐसा कभी नहीं हुआ कि कोई भारत से बाहर जाकर ज्ञान लेकर आया बलकि दूसरी सभ्यताओं के लोग भारत आते यहां के विश्व विद्यालों में अध्यन करते ग्यान अरजित करते और फिर अपनी सभ्यताओं में जाकर वे ग्यान बाटा करते आज से 2000 वर्षों से भी पूर समराथ अशोप का सामराज वर्तमान भारत के छेतरपल से कहीं बढ़ा था फिर कुछ 100 वर्षों में ऐसा क्या हुआ कि जिस भारत भूमी पर ना कभी मंगोल आकरमन करने की हिम्मत कर सके और ना ही सिकंडर महान ने यहां के सामराज से टकराने का दुस्साहस किया उस पर कुछ मामूली तुर्क कभीलों ने ना केवल आकरमन किये बल्कि यहां पर अपनी सत्ता भी इस्थापित कर ली और यह क्रम लगातार अंग्रेजों तक यूँ ही चलता रहा यदि हम प्राचीन भारत की बात करें तो भारती समाज में एक वर्ण व्यवस्था लागू थी यह व्यवस्था मुख्य रूप से समाज को कारिय के आधार पर चार वर्गों में बाटने की थी यहां कोई भी वर्ग दूसरे वर्ग से मूचा या नीचा नहीं था बलकि केवल कारियों का विभाजन किया गया था ताकि राजा सभी वर्णों की आविशक्ताओं की पूर्थी कर सके और एक संतुलित समाज का निर्माण हूँ प्राचीन भारत के सबसे बड़े सामराज जिसमें नंदवन्ष और मौर्वन्ष आते हैं ये राजा भी छत्री ना होते हुए भी संपूर भारत में अपनी सत्ता इस्थापित कर चुके थे इससे यही अभिप्राय निकलता है कि वर्ण व्यवस्था तब तक अपने मूल रूप में ही थी जिस प्रकार इसका उल्लेक वेदों में और पुराओं में किया गया था परन्तू धीरे धीरे इस वर्ण व्यवस्था में विकृति आने लगी और ऐसे लोग जिनमें योगिता तो नहीं थी परन्तू सम्मान की लालसा थी उन्होंने वर्ण व्यवस्था को जाती प्रथा में परिवर्थित करना प्रारंब कर दिया जन्म के आधार पर ही किसी द्यत्ती को उँची जाती और किसी को नीची जाती का मानना प्रारंभ कर दिया दया यह जाती प्रथा भारती समाज के लिए अभिशाप तब बन गई जब तथा कथित उची जाती के लोगोंने मीथी जाती मानी जाने वाले लोगों खुरे उन्नती के अधिकार ही छीम दिये उन्हें अध्यन अध्यापन से दूर कर दिया और मजबूर कर दिया कि वे कभी भी अपने जीवन इस्थर को उच्छा ना उठा सके और इससे सबसे बड़ा नुकसान ये हुआ कि भारती समाज का एक बहुत बड़ा तबका पिछड़ता चला गया भारती समाज कमजोर होता गया और इस प्रकार एक कमजोर समाज को हराना किसी विदेशी आकरानता के लिए कोई बड़ी बात नहीं थी और फिर हुआ भी यूँ ही लगभग एक हजार इस्जवी से तुर्क कबीलों का लगातार आकरमन भारत में होता रहा और फिर आगे चल कर यही मुगल सल्तनत का भी आधार बना ये एक हजार बरसों की दासता भारती समाज की अपनी कमजोरियों का ही परिणाम थी जातिवात का जहर धीरे धीरे भारती समाज को खोखला करता गया जिसका फाइदा पहले तुर्क कबीलों ने उठाया फिर मुगलों ने उठाया और फिर अंतमे अंग्रेजों के लिए भी भारती राजाओं को हराना कोई बहुत बढ़ी चुनावती नहीं थी क्योंकि उन्हें भी भारती समाज का ये तूटा हुआ रूप बड़ी आसानी से दिख रहा था आजादी के बाद भारती सम्विधान में सभी नागरिकों को समानता का अधिकार दिया और कठोर कानून बना कर ये व्रवस्था की गई कि जातिवात का जहर समाज से हटाया ज जैसे कभी हुआ करता था परन्तु फिर भी जाती प्रथा आज भी भारती समाज का एक अंग है और समाज को बाटने का तोड़ने का और कमजोर करने का कारिय कर रहा है भारती संस्कृती में कभी भी जातिवात का कोई नामों निशान नहीं रहा इसे कुछ धूर्त लोगों ने भारती संस्कृती में घोल कर इसे दूर्शित ही किया है क्यों ना हम भारती समाज में घुले इस जन्म आधारित जाती प्रथा के विश को पहचाने और इसे दूर करने की कोशिश करे ताकि भारत फिर से दुनिया के सामने एक विक्सित राष्ट और विश्व गुरू बन कर उभर सके